Welcome to JEET MIDDLE CLASSES। Dear छात्रों, यहाँ पे फाइनली आपका आ चुका है अभ्यास प्रश्न पत्र 2023-24, यानी कि आपका प्री बोर्ड परीक्षा का अंग्रेजी का पूरा आपका फुल सोल्यूशन विथ आपका देखिए आदर्श उत्तर के साथ। तो देखिए सेट ए का आपका पूरा 75 में से 75 अंक दिलाने वाला पूरा क्वेश्चन पेपर का फुल सोल्यूशन आज के इस वीडियो में देने वाला हूं। और जैसा कि आप जानते हैं, अगर आप पेपर आपके पास नहीं है तो ये देखिए मेरे पास पूरा क्वेश्चन पेपर है और विद आपका सोल्यूशन देखिए यही पेपर आपका है और आपको हर एक क्वेश्चन के बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको सोल्यूशन मिल जाएंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको देखिए सभी क्वेश्चन के आपको आंसर प्रोवाइड कराते हैं। देखिए अगर मैं देखिए यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपका इसमें जो पेपर आपका दिया गया है, तो ये देखिए ये रहा आपका क्वेश्चन पेपर और इसी क्वेश्चन पेपर का आपको जो आंसर है यहाँ पर प्रोवाइड किया जा रहा है। तो आप देखिए कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि आपको मैं आदर्श उत्तर डायरेक्टली आपको दिखा रहा हूँ। ये रहा क्वेश्चन पेपर, आप चाहो तो इनके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। पूरे क्वेश्चन देखिए आपका सेक्शन बी क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिल जाएगा और इसके बाद आपको मिल जाएगा यहाँ पे सेक्शन सी वाले क्वेश्चन। क्वेश्चन देखिए सातवां, आठवां और इसके बाद क्वेश्चन आपका डी, सेक्शन डी में आपका नौवां क्वेश्चन और इसके बाद आपका ये रहा दसवां और यहाँ पे आपको मिलेगा क्वेश्चन आपका देखिए ग्यारहवा और इसके बाद आपको मिल जाएगा क्वेश्चन बारहवां, तेरहवां, चौदह और पंद्रह और सोलह। तो चलिए आपको दिखाते हैं एक एक करके इन सभी क्वेश्चन के आपको आंसर। तो देखिए आपको यहाँ पे जो है ना सबसे पहले आपको दी-, क्या दिया गया है, read the passage carefully and answer the question. यानी आपको देखिए 5 नंबर क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं। पचमढ़ी के बारे में आपको दिया गया कि Pachmarhi is the only hill station and highest point of Madhya Pradesh. यानी मध्य प्रदेश सबसे ऊंचा आपका हाईएस्ट पॉइंट कौन सा है आपका मध्य प्रदेश का यहाँ पे पचमढ़ी है। और Pachmarhi is also often known as Satpura की रानी, यानी सतपुड़ा की रानी के नाम से जानते हैं, queen of Satpura range, situated at the altitude of 1067 metre is the picturisation towns part of the UNESCO. और देखिए आपका ये यूनेस्को का आपका जो पार्ट भी है, ठीक है, क्योंकि बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में आपको जो है यहाँ पे इसे घोषित कर दिया गया है। और देखिए लेपर्ड और आपका देखिए जो आपका जो है बाइसन यहाँ पे आपको जो है बहुत रहते हैं। और 5 देखिए sand stones are the cut caves on the hill hill top. आपको देखिए 5 आपको जो पहाड़ी है ना उनको आपको जो है यहाँ पे काट कर इन्हें बनाया गया है। और देखिए यहाँ पर आपको जो है रिलीजन, आपका जो टूरिस्ट है ना, रिलीजियस धार्मिक आपके यहाँ पे पर्यटन के रूप में भी बहुत फेमस है। और इसके बाद अगर मैं क्वेश्चन की अगर मैं आंसर पे चलूँ तो देखिए पहला क्वेश्चन आपको क्या दिया गया है, इसमें दिया है पहला question Pachmarhi is often refer to. आपके चार ऑप्शन दिए हैं, queen of Madhya Pradesh, Satpura hill station, Satpura की रानी या फिर कैपिटल ऑफ मध्य प्रदेश। तो उत्तर देखिए आपको लिख देना है सी नंबर पर सतपुड़ा की रानी, ठीक है, पहले का आंसर। सेकंड क्वेश्चन देखिए यहाँ पे दिया गया है what is the altitude of Pachmarhi. Pachmarhi के यहाँ पे देखिए एल्टीट्यूड क्या है, तो आप जानते हैं मैंने अभी आपको बता, बताया था 1067 मीटर आपका यहाँ पे एल्टीट्यूड है। और why is Pachmarhi considered UNESCO biosphere reserve. तो देखिए किसके लिए आपको जो है इसे जो है यहाँ पे यूनेस्को में आपका शामिल किया गया है, तो आप उसमें आपने पढ़ा भी है अभी देखिए लेपर्ड एंड आपका बाइसन के लिए, ठीक है। तो आपको ये आंसर आपको बी नंबर करना है। क्वेश्चन देखिए fourth number, according to the passage who is believed to have stayed five sandstone cut caves in Pachmarhi. तो आपको देखिए चौथे का आपका जो आंसर है ना, इनमें आपको देखिए ब्रिटिश सोल्डर, मुगल आपका एम्परर यानी मुगल काल में, या फिर आपका देखिए आपका पांडव। तो आपको देखिए पांडव, पांडव जो है ना यहाँ पे आपका जो है महाभारत जब आपका हुआ था तो यहाँ से गुजरे थे। तो आपको उत्तर जो है ना इसका आपका जो आंसर है यहाँ पे सी नंबर पांडवास करना है। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन दिया पांचवा, what is the meaning of the picturisers, देखिए pictures and use the passage. तो आपको देखिए आंसर आपको चार ऑप्शन दिए हैं, आपको आंसर जो है आपको B number beautiful and charming to look at, आपको ये आंसर करना है। क्वेश्चन देखिए आपको आता है second, read the passage carefully and answer the question given. अब देखिए आपको जो पाँच नंबर क्वेश्चन इसमें दिया गया है, when we are young we learn that tiger shark in the dangerous animals we might. आपको देखिए ये पैसेज दिए मैं आपको डायरेक्टली इनके आंसर आपको दिखा रहा हूँ। आपका देखिए पूरा पैसेज पढ़िए और पढ़ने के बाद आपको उत्तर जो है, पहला क्वेश्चन दिया है people might scare tiger shark when they are young. Answer आपको देखिए बी नंबर करना है, because they are big and powerful. Second question देखिए, what is the primary source of nutrition. Nutrition का आपका पोषण का जो है ना आपका प्राथमिक सोर्स पूछा गया है, तो आपका देखिए प्लांट और आपका नेक्टर, आपको आंसर बी नंबर इसमें करना है। क्वेश्चन देखिए आपका जो आता है इसमें सी नंबर, because देखिए क्वेश्चन तीसरा क्या दिया है, why was the mosquitoes easily transmit disease person to another. देखिए आपको जो होता है ना जब मॉस्किटो मच्छर आपको काटते हैं तो ये आपको संक्रामक के तहत आपको जो है एक दूसरे पर फैल जाता है, कैसे, तो आपको ये बताना है। अब अगर मैं ऑप्शन में देखूँ तो यहाँ पे ऑप्शन दे सकते हैं, यहाँ पे आपको ऑप्शन में आपको जो आंसर करना है यहाँ पे मलेरिया एंड येलो फी-, फीवर, आपको इसमें आंसर आपको जो है राइट लगाना है। इसके बाद देखिए आपका क्वेश्चन क्या दिया गया है पांचवा, which of the following some meaning of the transmits. तो ट्रांसमिट का आपका मीनिंग क्या होगा, क्या आपका देखिए स्वैलोज होगा, पास्ट ऑन होगा, कंज्यूम्स होगा या फिर क्रिएटेड होगा। आंसर आपको देखिए बी नंबर यहाँ पे पास्ट ऑन आपको लिखना है, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका सेक्शन बी आता है। सेक्शन बी में आपको देखिए यहाँ पे आपको जो पैसेज आपको दिया गया था राइटिंग सेक्शन था, तो इसमें आपको इसमें क्या करना है, तो आपको देखिए नोट्स बनाने हैं और साथ में आपको टाइटल भी आपको देना है। तो देखिए ग्लोबल वार्मिंग के बारे में आपको इसमें पूरा आपको दिया गया है। Global warming is caused by increase the carbon dioxide level in the earth atmosphere and are result human activities then have causing harm to environment, ठीक है। अब देखिए आपका जो ये पूरा आपका पैसेज है, इन पैसेज का आपको जो उत्तर है कैसे आपको लिखना है, चलिए आपको दिखाते हैं। सबसे पहले आपको जो है टाइटल लिखना है, तो टाइटल लिख दीजिएगा ग्लोबल वार्मिंग हो जाएगा। नोट्स आपको लिखना है, देखिए तो आपको नोट्स पहला पॉइंट आपको ये लिख देना है, global warming is something that can be ignored and step have to taken situated global. Second point, they average Temperature are is constantly rising by 1.5 degree Celsius for the last few years. और देखिए समरी क्या लिखना है, समरी आपको जो है आपको यहाँ पे ये लिख देना है, ठीक है। तो इस प्रकार आपको जो आंसर है यहाँ पे लिख देना है, चलिए कर लीजिएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन फोर्थ नंबर आपको दिया गया है, आपका नाम क्या है, निधि है, और आप government higher secondary school Morena में पढ़ रही हैं। तो आपको एक एप्लीकेशन अपने प्रिंसिपल को लिखना है, किसके लिए, देखिए issue books for book bank, यानी बुक बैंक से आपको पुस्तक निकलवाने हैं, तो इसके लिए आपको एक पत्र लिखना है। कैसे लिखेंगे चलिए आपको दिखाते हैं। तो देखिए आपको लिखना है to the principal government higher secondary school Morena, और subject an application for book bank from book bank, ठीक है। देखिए books from book bank, respected sir, most humble I beg state that I am regular student of class 9th in your school. My father is a poor farmer and I am unable to buy books. आपको ये लिखना है। और इसके बाद देखिए पूरा आपको मैटर आपको लिख देना है, बहुत सिंपल है। डेट डाल दीजिएगा, thanking you your obediently Himanshu. आपको देखिए आपको यहाँ पे जो है ना इस क्वेश्चन के आधार पर आपको लिख देना है, आपका यहाँ पे निशी लिख देना है, ठीक है। तो आपको निशी लिखना है और स्कूल का नाम आपको मुरैना लिख देना है, बस आपको इतना चेंजिंग करना है, बाकी तो आपको सब कुछ सेम ही सेम लिखना है। क्वेश्चन देखिए पांचवा आता है, आपको इनमें किसी एक पर निबंध लिखना है 150 शब्दों में। इंपॉर्टेंट आप डिसिप्लिन के बारे में, अनुशासन के महत्व के बारे में, science in our day life यानी वंडर ऑफ साइंस हो गया आपका, ये देखिए इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन के बारे में, इंपॉर्टेंट आप फेस्टिवल के बारे में, यानी आपका त्योहारों का आपके जीवन में क्या महत्व है। बहुत सिंपल आंसर है, बिल्कुल आपको हम टॉपर बनाएंगे। चलिए आपको दिलाते हैं पूरे, आपका देखिए वंडर ऑफ साइंस का पूरा आंसर आपको यहाँ पे आपको ये मिल जाएगा। बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको आंसर लिखना है। सबसे पहले आपको इसमें लिख देना है देखिए introduction, it is the age of science, there are many wonder of science, science plays an important role in our daily life, it has made our life easier and more comfortable, ठीक है। सेकंड पॉइंट आपको देखिए आपको लिखना है साइंटिफिक इन्वेंशन के बारे में, तो आपका ये पूरा पॉइंट आपका रहा। देखिए दूसरा वाला आप इसे कर लीजिए। इसके बाद देखिए आपका तीसरा पॉइंट आपको यहाँ पे मिल जाएगा मीन्स एंड कम्युनिकेशन के बारे में, पूरा आप इसे लिखिए। और फोर्थ पॉइंट देखिए आपको मिल जाएगा मेडिकल एंड सर्जरी के बारे में, और पांचवा आपको मिल जाएगा कंप्यूटर्स के बारे में, ठीक है, आप इसे लिख दीजिए। इसके बाद देखिए आपका छठा पॉइंट मिल जाएगा डिसएडवांटेज ऑफ साइंस के बारे में, तो आप देखिए क्या आपका विज्ञान के आपके जो है यहाँ पे हानियाँ हैं, डिसएडवांटेज है। और इसके बाद देखिए आप जो है कंक्लूजन भी आप कर सकते हैं। आपके पास ऑलरेडी यहाँ पे देखिए परीक्षा अध्ययन, परीक्षा बोध या फिर आपका क्या होगा यहाँ पे क्वेश्चन बैंक होगा, उनसे आंसर आप बेहतर तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका छठा आता है, इस पिक्चर को आपको देखना है और पिक्चर को देखकर शॉर्ट पैराग्राफ आपको लिख देना है, ठीक है। क्वेश्चन आपका छः नंबर में आपको दिया गया है और पचहत्तर शब्दों में आपको लिखना है। तो चलिए आपको दिखाते हैं। देखिए ये चित्र आप देख लीजिए, ये आपको चित्र दिया गया है। यहाँ पे देखिए दादा दादी हैं और उनके आपके देखिए इनके बच्चे हैं और इनके पोते भी हैं, पोता पोती भी हैं, है ना। अब देखिए यहाँ पे जो है ये लोग क्या गए हैं, शायद पिकनिक मनाने गए हैं। अब इनके बारे में कैसे सेंटेंस कैसे लिखना है चलिए आपको दिखाते हैं। तो देखिए my family is planned picnic, देखिए पिकनिक में गए हैं ना, picnic for today. It was me, my father and mother and my uncle family. We planned with hill areas and the small local village. We reached there early morning to see sunrises behind the hills. आपको देखिए पूरा आंसर आपको लिख देना है और कुछ दिक्कत नहीं लेना, पूरा आंसर आप जो है सेम टू सेम आप लिख दीजिए, पूरे नंबर आपको मिल जाएंगे, दिक्कत आपको नहीं लेना है, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका सेक्शन सी आता है, ग्रामर सेक्शन। तो चलिए आपको इनका आंसर बता देते हैं कैसे आपको आंसर करना है। क्वेश्चन देखिए सातवां, fill in the blanks choosing the correct alternative given bracket. अब देखिए पहला आपका लिखा है I did not by. अब देखिए यहाँ पे आपको आंसर जो खाली स्थान दिया है ना, इसमें आप लिख दीजिएगा एनी कर दीजिएगा, ठीक है। और Sharad dash dash watching TV the power of went off, आपको आंसर देखिए आपको इसमें बेयर कर देना है। ऑनेस्टली, और देखिए ऑनेस्टी is the, देखिए ऑनेस्टी क्या होता है, honesty is the best policy होता है, ठीक है। आपको देखिए यहाँ पे ऑनेस्टी is, आपको देखिए आपको इसमें, आपको देखिए इसमें आपको ए लगाना है, ठीक है। तो honesty is a best policy आपको ये कर देना है। और इसके बाद देखिए, क्यों देखिए आपका जब क्या होता है ना, यहाँ पे जब देखिए उच्च शब्दों का उच्चारण देखिए आपको जो लिखा है ना बेस्ट, अब देखिए बेस्ट में आपका देखिए क्या है, आपका ये क्या है, आपका ये व्यंजन है। अब व्यंजन के साथ हमेशा क्या करते हैं, आपका ए का यूज करते हैं। और अगर आ जाए जैसे देखिए ऑनेस्ट, अब देखिए अगर वर्ड आता ऑनेस्ट के पहले, तो ऑनेस्ट में देखिए आपका आ जो है ये आपका देखिए क्या है, स्वर है, तो स्वर के साथ हमेशा एन का यूज करते हैं और व्यंजन के साथ हमेशा ए का यूज करते हैं, तो इसलिए हम यहाँ पे ए का यूज किए हैं। और we were making kites my father, आपको इसमें देखिए अराइव्ड कर देना है आंसर खाली स्थान पर। और इसके बाद देखिए यहाँ पे she is not going to office because she is ill, वह बीमार थी। इसके बाद देखिए आपका एफ नंबर दिया गया है dash dash you taken my pen, आपको इसमें आंसर जो है आपको डिड कर देना है, चलिए कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे आंसर हो जाता है। अब क्वेश्चन आपका आत, आपका आठवां जो आता है, देखिए आपका इसमें आता है do as directed. अगर मैं क्वेश्चन की बात करूँ तो देखिए पेपर में आपको क्वेश्चन में दिखा देता हूँ। देखिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन में आपको इनके आंसर दिया ना, ग्लोबल वार्मिंग का आंसर आपको मैंने दे दिया है। और इसी के साथ देखिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन, आपका नाम निशी है, हायर सेकेंडरी स्कूल मुरैना में पढ़ते हैं, इसका भी आंसर मैं आपको दे दिया। साथ में क्वेश्चन आपका देखिए पांचवा आपको दे दिया मैंने, यहाँ पे आपका देखिए इसका आंसर, और इसके बाद छठे का आंसर दे दिया, और आपको यहाँ पे इनका भी आंसर मिल चुका है। अब देखते हैं do as directed का कोई आपको पांच क्वेश्चन का आंसर आपको देना है। तो चलिए आप क्वेश्चन ये देख लीजिए, अब इनके आपको जो है आंसर आपको डायरेक्टली दिखाते हैं, ठीक है। तो देखिए आपके जो आंसर है ना आपको यहाँ पे ये मिल जाएंगे। तो देखिए कोई आपको पाँच ही करना है तो आपको बी नंबर का आंसर दे रहा हूँ। प्रमोद, देखिए Sells toys in the market, तो आंसर देखिए आपको करना है who sells toys in the market, आपको ये लिख देना है। डी नंबर का देखिए ही आपका देखिए ही सॉ आ स्नेक, उत्तर करना है he do not saw a snake, आपको ये कर देना है। क्वेश्चन देखिए ई नंबर का आपको लिख देना है Mohit is too weak to walk himself, आपको देखिए इसका आंसर देना है ना, तो Mohit is so weak so that का यूज करना था इसमें, तो आपको उत्तर देखिए आपको यहाँ पे ये कर देना है। अब देखिए एफ नंबर जो क्वेश्चन दिया गया था इसका आंसर आपको जो है आपको ये देना है banana is a eaten by him. अब देखिए आपको इसमें जो है ना यहाँ पे पैसिव वॉइस में आपको चेंज करना था, ठीक है, तो आपको इसका आंसर मिल गया। इसी के साथ देखिए आपको जो है आपको यहाँ पे आपका अगला अगला क्वेश्चन आपको जो दिया गया है our team played well वाला क्वेश्चन, तो इसका आंसर देखिए our team played but देखिए did not win the matches, आपको यहाँ पे ये आंसर कर देना था। इसके बाद देखिए आपका आता है section D number text book का, तो इसका आंसर देखिए चार नंबर कैसे करना है, where did Tommy find the book, answer देखिए आपको कर देना है इन the house, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका इसी में आपका दूसरा क्वेश्चन आता है, दूसरा question what does the poet poem road not taken आपका स्पीक दिया गया है, तो इसमें आंसर देखिए चार ऑप्शन दिए गए थे, इसमें आपका जो आंसर है डी नंबर आपका इसमें आंसर हो जाएगा। तीसरा देखिए when did the inter देखिए इंटरडर इंटर गेरार्ड हाउस, तो देखिए आपको आंसर जो है ना सी नंबर कर देना है, when he was about to leave a rehearsal, आपको देखिए सी नंबर करना है। चौथा देखिए what is the change did encounter with the snake bring the doctor life, आपको आंसर देखिए A number understood the value of life, आपको ये आंसर करना है। इसके बाद देख लीजिए क्वेश्चन आपको जो है दसवां आता है, इसमें आपको क्या करना है, देखिए इसमें आपको क्वेश्चन आपका ए भी आता है और आपका बी भी दिया है, यहाँ पे आपका एक एक्सट्रैक्ट दिया है, अब देखिए कविता दिया है, अब आपको जो है इसमें देखिए इसे पढ़कर आपको इसके आंसर देना है। तो आपको देखिए टू the little girl इनके बारे में आपको दिया गया है, अब इसी में से आंसर पूछा गया है, तो the little girl feared about, तो आपको देखिए इसका आंसर आपको बी नंबर कर देना है हर फादर। और देखिए सेकंड का आंसर हर फादर वेस्टेड हर, इसका आंसर आपका बी नंबर हो जाएगा, देखिए यहाँ पे आपको ये कर देना है। और इसके बाद देखिए बी नंबर क्या लिखा है इसमें, read the following extract and answer the question given. अब देखिए अगर मैं इनके आंसर की बात करूं तो आपको इसका आंसर देखिए, इसका आंसर आपका पहले का आंसर आपका हो जाएगा because they are weak. और सेकंड क्वेश्चन देखिए क्या दिया है, why has the wind called God, अब इसका आंसर आपको हो जाएगा C number both first and second, यानी आपको देखिए because like God use his power, और देखिए और आपका removed curse and understandable big things, आपको ये देखिए ये हो जाता है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन तीसरा क्या दिया गया है इसमें, in the content of the poem what does the windows most like mean, इसका आंसर आपको हो जाएगा डिस्ट्रॉय, ठीक है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका जो आता है, क्वेश्चन आपका यहाँ पे याद आता है ग्यारहवा, तो पहले क्वेश्चन देख लीजिए, ये रहा आपका क्वेश्चन। अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं तो आपको ये क्वेश्चन मिल जाएगा, क्वेश्चन ग्यारहवा आपका देखिए ये रहा। तो मैंने आपको देखिए क्वेश्चन आपको नाइन का आंसर दे दिया, इनके आंसर पूरे आपके हो गए, ठीक है। और इसके बाद आपका ये दसवें का भी आपको आंसर मिल गया, सेक्शन आपका ए का आंसर मिल गया और आपका यहाँ पे बी का भी मिल गया है। अब चलते हैं देखिए इनके आपके यहाँ पे ग्यारह का आंसर। तो ग्यारह क्वेश्चन देख लीजिए, आपको इसमें क्या करना है, यहाँ पे आपके दो दो नंबर के छः क्वेश्चन, आपको बारह नंबर क्वेश्चन है। तो इसमें अगर मैं क्वेश्चन देखूँ ना, छः क्वेश्चन आपको इसमें अटेम्प्ट करना है, लेकिन क्वेश्चन है किसमें इसमें, तो इसमें आपके टोटल सात क्वेश्चन, तो आप एक क्वेश्चन छोड़ सकते हैं। चलिए आपको इनके आंसर आपको मैं दिखा देता हूँ। तो आपका क्वेश्चन का देखिए आंसर आपका यहाँ पे आपको ये मिल जाएगा। देखिए पहले का आंसर देखिए, what things about the book did not Margie Tommy first strong, ठीक है। तो इसका आंसर देखिए आपको पूरा आंसर आपको ये मिल जाएगा, पहले आपका पहले का आंसर। दूसरे क्वेश्चन देखिए, why was the Kezia afraid from her mother, तो इसका आंसर देखिए पूरा आपको आपको ये मिल जाएगा। और इसी के साथ देखिए क्वेश्चन चौथा, how did Abdul Kalam earn his first wages, आपको देखिए इसका आंसर कैसे करना है, तो आपको उत्तर देखिए आपको यहाँ पे ये दिया गया है, इसका आंसर पूरा आप लिख लीजिए। इसके बाद क्वेश्चन देखिए, why was the Santosh sent the local school, तो इसका अगर मैं आंसर की बात करूं तो आपको देखिए आंसर आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा, इसका बेहतरीन आंसर करिए, ठीक है। और इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपका बारहवां आता है, तो बारहवें क्वेश्चन में क्या दिया गया है आपको, इसमें तीस वर्ड में आपको देखिए इन शब्दों के आंसर देना, कोई आपको दो क्वेश्चन ही आपको अटेम्प्ट करना है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपको देखिए, what make the Lencho the poet heart, आपको रेन ऑन the roof का दिया गया क्वेश्चन, और आपका देखिए इसमें आपका ये वाला क्वेश्चन। तो चलिए आपको दिखाते हैं आंसर। तो क्वेश्चन देखिए आपको जो बारह का पहले का आंसर यहाँ पे लिख देना है, the poet says that each drop water that falls the roof each आपका हर्ट, ठीक है। आपको ये देखिए पूरा आंसर मिल जाएगा और दूसरे का आंसर आपको यहाँ पे ये कर देना है, ठीक है। तो आप देखिए मैं आपको डायरेक्टली इनके आंसर दिखा रहा हूँ, आप इनके आंसर फटाफट ले लीजिए। क्वेश्चन देखिए थर्टीन नंबर में आपको इनमें आपको दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। क्वेश्चन आपके तीन दिए गए हैं लेकिन आपको दो ही अटेम्प्ट करना है। पहला देखिए क्वेश्चन क्या लिखा है, how did Toto mangoes escape from the clouds, और why does happy prince and Ravi seamstress, और why was the John counting the leave the creeper outside window. तो अगर मैं इनके आंसर की बात करूं तो देखिए क्वेश्चन थर्टीन का आपका पहले वाले का आंसर आपको ये मिल जाएगा, इसका पूरा आंसर आप ये कर लीजिए। और इसके बाद इसी का देखिए आपको जो है दूसरे क्वेश्चन का आंसर आपको जो है सेमिस्ट्रेस वाला हैप्पी प्रिंस सेंड वाले का, इसका आंसर आपको यहाँ पे ही मिल जाएगा। तो देखिए पूरा आंसर आपको दिया गया है, आप देख सकते हैं, the happy prince send the Ravi for the seamstress because she was poor and her son his is fever, her son ask from the give orange but all the river water swallows requested by to the happy prince be it, आपको ये कर देना है। इसके बाद देखिए तीसरे का आंसर आपको चाहे तो आप इसका भी कर सकते हैं। देखिए आपको तीन क्वेश्चन दिया था, तीनों के तीनों आंसर आपको दे दिए गए हैं। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन देखिए किसका मिल गया, ट्वेल्व का मिल गया है। अब क्वेश्चन आपको आता है देखिए ये देखिए क्वेश्चन आपका थर्टीन का आंसर था, ठीक है ना। आप पेपर देख सकते हैं, आप ये रहा क्वेश्चन ट्वेल्व का आपको मैंने दे दिया दो आंसर क्वेश्चन आपको इनके, और आपका थर्टीन नंबर का देखिए तीनों का आंसर आपको दिया गया है। आपका यहाँ पे जॉनी वाले का भी दे दिया गया है और हैप्पी प्रिंस का दे दिया और इसके फॉर the closet इसका भी दे दिया। अब क्वेश्चन देखिए फोर्टीन नंबर का, यहाँ पे आपको क्या करना है, तीन आपको देखिए तीन नंबर क्वेश्चन आपको दिया है अथवा सहित आपको दिया है, किसी आपको एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। तो चलिए आपको दिखा दें क्वेश्चन फोर्टीन में कौन सा आपका आंसर दिया गया है। तो देखिए आपका ये रहा क्वेश्चन फोर्टीन नंबर में आपको इसका आंसर आपको मिल गया। देखिए दूसरे वाले का, तो आपको देखिए अथवा वाले का, तो do you agree with the Margie, ठीक है। तो देखिए आपको आंसर जो है ना आपको इस प्रकार पूरा आपको लिखना पड़ेगा। ये देखिए पूरा स्कूल इन द स्टोरी वाला क्वेश्चन है, तो आंसर देखिए आपको यहाँ पे यहाँ से करना है, yes I am agree school today more fun in the school in the life. और इसके बाद आपको देखिए पूरा आंसर यहाँ तक आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो कर लीजिए, स्क्रीनशॉट कर लीजिए, अच्छे से लिख लीजिए इनका आंसर, ठीक है। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन फिफ्टीन आता है। अब क्वेश्चन फिफ्टीन में देखिए क्या दिया गया है। फिफ्टीन में जो है देखिए आपको मैं इसका आंसर दिया ना अथवा वाले का, और फिफ्टीन नंबर में देखिए सेंट्रल आइडिया पूछा है द रोड not taken का, या फिर आप चाहें तो देखिए रेन ऑन the roof का कर दीजिए। तो देखिए क्या आंसर दिया है इसमें, तो देखिए रोड not taken वाले का आंसर दिया है, तो इसका पूरा आंसर आपको लिख देना है। Main idea of the point, speaker is the comforted to road and had to make a choice of the, इससे पूरा आंसर कर लीजिए। और क्वेश्चन देखिए सिक्सटीन नंबर का, यहाँ पे justice the title story of the kingdom unfolds, आपका इसका आंसर आपको अपने शब्दों में लिखना है। तो देखिए इसका आंसर आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा। तो the kingdom call was the kingdom unfolds because the kind and the minister were idiots, they decide change night into the day not night order of the everyone take and the fifteen, ठीक है। आपको ये आंसर पूरा कर देना है। और इसके बाद देखिए इस प्रकार से आपको पूरा आंसर आपको मिल गया है। और I hope यहाँ पर आपको देखिए पूरे यहाँ पे मैंने आपको इसका आंसर दिया, और इस प्रकार देखिए बिल्कुल आप पूरे अगर इस प्रकार से आंसर करेंगे तो डेफिनेटली आप पूरे यहाँ पे प्री बोर्ड के पेपर में, पूर्व अभ्यास प्रश्न के पेपर में पूरे पचहत्तर में से पचहत्तर नंबर लेके आएंगे। और आप वार्षिक में भी यहाँ पे आपको लगातार देखिए रियल पेपर आपको दिया जाएगा। तो इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो इसके लिए देखिए आपको डिस्क्रिप्शन में एक आपका लिंक दिया गया है, फटाफट जाइए और इस पीडीएफ को डाउनलोड भी कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत।